और जैसा कि BMC के द्वारा हमारा जो ऑनलाइन क्लास चल रहा है उस क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है मैं रायराजेश कुमार बच्चों हम लोग मैट्सवन की पढ़ाई कर रहे थे और मैट्सवन में हम लोग 3.3 तक हम लोग का हो गया था पढ़के अब उसके आगे का हम देखेंगे और हम लोग ने देखा था कि नमुना उकास क्या होता है नमुना घटक क्या होता है यह सब चीजे हम लोग देख चुके थे अब उसके आगे जो घटना करम होता है सुरी बच्चो हम लोग अंगरती स्रिंखला के बारे में देख रहे थे जहांपे कि हम लोग ने पद निकालना सीखा था कि TN मा पद क्या होता है या फिर हमको जब योगफल ग्याद करना होता है तो योगफल ग्याद करने के लिए हम लोग कौन से फर्मूले का उपयोग करते हैं तो हम लोग ने यहाँ से देखा था कि जब हम लोग को कोई पद ग्याद करना रहता है तो हम लोग फर्मूला लगाते हैं TN बराबर A प्लस N माइनस 1 इंटू D जहाँ पे यह जो A होता है वह होता है पहला पद और D होता है सामाने अंतर कि दो पदों के बीच का जो अंतर है उसे हम लोग अक्षर D से दिनोट करते हैं तो हम लोग TN बराबर लिखते हैं फर्मूला A प्लस N माइनस 1 इंटू D और जब हम लोग को योगफल ग्याद करना रहता है कि दिये हुए समझो कि 15 पदों का योगफल कितना होगा या जो भी दिया रहेगा कि इनका योगफल कितना होगा तो जब हमको योगफल ग्याद करना होता है तो हम लोग SN का फॉर्मूला लगाते हैं Sum of N Numbers तो वह फॉर्मूला हमारा होता हुआ है SN बराबर N by 2 2A plus N minus 1 into D तो यह दो फॉर्मूले हम लोग ने देख चुछ बच्चो अब हम लोग इसमें देखेंगे कि इस फॉर्मूले का उपयोग जो है यह किस तरह से हम सवाल सॉल्व करने में लगाते हैं तो अंगरतिस रिंखला का जो उपयोजन है वह इस चैप्टर में 3.4 के अंदर दिया हुआ है 3.4 में हम लोग देखेंगे कि कैसे इन दोनों फॉर्मूले के आधार पे इन दोनों सुत्र के आधार पे हम लोग सवाल को सॉल्व करते हैं तो बच्चो सबसे पहले हम लोग देख रहें कि हमारा जो पहला एक उदारं का सवाल दिया हुआ है वह दिया है कि अनवर प्रतीमा एक निश्चित रासी बचत करता है पहले महीने बर 200 रूपए की बचचत करता है दूसरे महीने 200 रूपए की बचचत करता है और तीसरे महीने 300 रूपए की बचचत करता है तो इस क्रम में 1000 रूपए की मासित बचचत कौन से महीने में होगी उस महीने तक की कुल बचचत कितनी होगी सबसे पहले बच्चो आपको यह सवाल जो लिखा हुआ है उसको समझना बहुत जरूरी है उस सवाल में दिया क्या चीज है और पूछा क्या है जब हमको यह मालूम होगा कि सवाल में क्या दिया है और क्या पूछा है तो हमको सवाल लगाने में बहुत ही आसानी होगी तो हम लोग यहां देख रहे हैं कि जो अनवर है वह हर महिने एक निश्चित रासी की बचत करता है पहले महिने दिया है 200, दूसरे महिने दिया है 200 और तीसरे महिने दिया है 300 तो हम लोग देख रहें कि यहां पर पचास रूपए का अंतर चल रहा है, मतलब हर महिने 50 रूपए 50 रूपए बढ़ रहा है तो हम देखते हैं यहां पे कि वो पहले महीने कर रहा है 200 prejudice की बच्चा, दूसरे महीने कर रहा है 200тории सो की बच्चा golden की इस प्रकार हमारा जो स्रिंक्ला प्राप्त होता है वो छिंक्ला होता है 200 200 300 यह एक अंगढ़ती स्रिंक्ला है अंगरती स्रिंकला इसलिए कि इसका जो सामान्य अंतर है वह common है मतलब कि स्थिर है अचर है पचास-पचास-पचास का difference देख रहे है तो यहाँ पे हम देखते हैं A बराबर 200 पहला पद वह दिया हुआ है 200 और difference जो सामान्य अंतर है वह हमारा होगा 50 और इसमें दिया है कि TN मतलब कि 1000 रुपए वह कौन से महीने में बचत करेगा तो हमारा जो last का पद है अर्चा TN में पद है वो दिया हुआ है कि वो है 1000 अब यहाँ पे हमको find out करना है N N मतलब कि कितने महीने के बाद वह 1000 रुपए बचत करेगा तो जब यन या TN से संबंदी सवाल पूछे तो हम लोग को तो इसमें दोई फर्मूला पर काम करना है एक हमारा है फर्मूला TN और दूसरा हमारा फर्मूला है SN का तो हमने यहाँ पे लिख दिया TN बराबर A प्लस N माइनस 1 इंटू D यह हमारा सुत्र है अब इस सुत्र पे हम लोग जो मान ऊपर दिया है उसको प्रतिस्थापित करेंगे जैसे TN का मान ने यहाँ पर दिखिये कितना दिया था, 1000, तो TN के जगह पर यहाँ लिख दिया हमने 1000, A का मान दिया है 200, तो यहाँ पर A के जगह पर लिख दिया 200, N का मान मालूम नहीं है, minus 1, और जो common difference at D है, वो है 50, तो यहाँ पर D का मान हम लोग ने लिख दिया 50, पर, अब मान रखने के बाद जब इसको solve करेंगे, तो 1000 ऐसे निकाल लिया, बराबर 200, अब इस 50 का, हम लोग ने N minus 1 में गुड़ा किया, तो N में 50 का गुड़ा करेंगे, तो यहाँ पर हो गया 50 N, और 50 का, तो minus 50, अब हम लोग देखते हैं कि यहाँ minus 50 है, यहाँ पर 200 है, तो 200 में से जब 50 को घटा देंगे, तो कितना बचेगा यहाँ पर 1500, तो यहाँ पर हमने लिख दिया 150, और यहाँ पर 50 N, आब क्या करेंगे, कि इस 1500 को हम लोग बराबर के इधर लाएंगे, दूसरी तरब, तो यहाँ हो जाएगा 50 N बराबर 1000 minus 1500, 1000 में से हमने 1500 को घटा दिय तो कितना बचा हमारा एंसर मिला यहाँ पर 850, तो 50 N बराबर 850, अब हम लोग क्या करेंगे, इसलिए N बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पर, N बराबर क्या हो जाएगा हमारा, 850 बटे 50, अब इसको हम लोग कट कर देंगे, तो यह 0 से 0 कट को गया, यहाँ पर 85 में 5 का भा कहने का अर्थ है कि सत्र महीने में वह कितनी की बचत करेगा एक हजार की अब इसमें दूसरा जो पूछा हुआ था कि कुल कितनी बचत करेगा अब कुल बचत ग्याद करने के लिए हम लोग को SN का फर्मुला लगाना पड़ेगा आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि TN का फर्मुला कब लगाते हैं और SN का फर्मुला कब लगाते हैं SN का अर्थ होता है जब योगफल पूछा रहेगा जब कुल वर्ड आएगा योगफल आएगा तब हम लोग SN का फर्मुला लगाएंगे तो 17 महिने में कितनी बचत करेगा वह हम देखने के लिए हम लोग फॉर्मॉला लगाएंगे SN बराबर N बटे 2 2A प्लस N माइनस 1 इंटू D अब यहां पर हम मान लग देंगे N का मान हमारा 17 है क्योंकि 17 महिने है तो यहां पर S17 N के जगह पर हम लोग लग दिया 17 बटे 2 ब्रैकेट में 2A यहां पर 2A है तो 2 और A का मान हमारा कितना था 200 तो 2 गुड़े 200 प्लस N का मान 17 माइनस 1 और गुड़े D है तो D का मान 50 अब यहां पर हम लोग देखते हैं आगे कि 17 बटे 2 अब 200 में 2 का गुड़ा कि यह 400 सोलह में 17 में से एक गया 16 और गुड़े 50 करेंगे तो 16 गुड़े 50 करेंगे तो हम लोग देखते हैं कि 16 गुड़े 50 करने पर यह मिलता है 1200 और दो का भाग हम लोग यहां पर इसको कट कर दिये दो का इसमें भाग दे दिये तो कितना आ जाएगा 600 तो 17 गुड़े 600 यहां पर किये तो 17 गुड़े 600 करेंगे तो हमको जो एंसर मिलता है वो मिलता है 10,200 तो जो सवाल में हमको पूछा था इसमें कि 1000 की बचचत कम करेगा तो 17 महिने में वो 1000 रुपे की बचचत करेगा और कुल 17 महिने में कुल कितनी बचचत करेगा तो कुल बचचत करेगा वो 10,200 रुपे तो जो इसमें आपको यह समझना है कि सवाल में क्या दिया है और सवाल में क्या चीश पूछा है अगर सवाल में कितने महीने में होगा या कौन सा पद होगा तब हम लोग TN का फर्मल लगाएंगे और कितना योगफल होगा कुल कमाई कितनी होगी जब यह कुल वर्ड आएगा तो हम लोग TN का फर्मल लगाएंगे एक और उदारन लेते हैं फिर हम सवाल पर आएंगे तो यहां पर हम लोग जैसी की देख रहे हैं कि दूसरा एक उदारन है यहां लिखा हुआ है कि स्रीमती सेक को वर्स 2015 में एक लाख असी हजार रुपे वार्सिक वेतन वाली नोकरी मिली कार्याले ने उन्हें प्रति वर्स दस हजार रुपे की व्रिद्धी देना तैं किया तो कितने वर्सों के बाद उनका वार्सिक वेतन दो लाख पचास अजार रुपे होगा अब सबसे पहले आपको इस सवाल में समझना है कि क्या दिया है और क्या पूछा है हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर ना योगफल पूछा है ना कूल वर्ड दिया है ऐसा कोई भी चीज नहीं दिया है इसमें यह दिया है कि उनकी जो सुरुवाती पिमिन थी जो नोकरी थी वार्सिक थी वह कितने कि थी एक लाक असी हजार और हर साल के बाद दस अजार रुपए की व्रिदी मतलब कि उनको इंक्रीमिंट मिलते रहेगा तो कितने वर्स के बाद अभे वर्स कितने वर्स कितने महीने तो वहां पर हम लोग किसका फॉर्मुला लगाएंगे ती एन का फॉर्मुला कहने का मतलब यहां हमको एन का मान ग्याद करना है तो जैसा कि सारणी में आप आप देख रहे होगे कि पहला वर्स था तो उनको कितनी पेमिंट मिल रही थी पहले वर्स में एक लाक असी हजार अब 2016 जब यर आएगा तो उसमें एक लाक असी हजार कंरूर की पेमिंट और दस हजार की क्या है व्रिद्धि है तो एक लाक असी अजयर प्लस दस अजयर को जोड़ देंगे ऐसी तीसरा महिना आएगा जब दिसरा साल आएगा दो हजार सत्र का तो यहां पे एक असी दस एक नभी हो जाएगा एक नभी में प्लस दस और बच्चों यहां पर देखो जैसे कि दिया हुआ है A का मान दिया है 1,80,000 A का मान का अर्थ होता है कि जो पहला चीज दी रहती है जहां से सुरुवात होती है वो हमारा होता है A तो A का मान आ गया 1,80,000 और हर महीने की ब्रिद्धी हो रही है अर्था D का मान 10,000 रूपए और दिया है 1,80,000 TN का मान मतलब कि हमको वर्स पता नहीं कि कौन से वर्स में होगा लेकिन जो लास्ट TN का है वह धायलाग दिया इसलिए हम लोग यहां पर लिख दिया TN बराबर 1,80,000 अब N का मान हमको फाइंड आउट करना है कि कितने वर्स के बाद यह धाई लाक रूपए पेमेंट होगा अब यहां पर हम लोग फॉर्मूला कौन सा लगाएंगे TN बराबर A प्लस N माइनस 1 इंटू D यह सुत्र लगाएंगे अब हम लोग देखते हैं कि यहां पर TN का मान दिया हुआ है धाई लाक रूपए तो हमने TN के जगे पर रख दिया धाई लाक दो लाक पचास जार A का मान क्या दिया हुआ है एक लाक असी हजार तो यहां A का मान रख दिये N कमान फाइंड आउट करना है N-1 और D कमान दिया है हमारा 10,000 अब हम लोग क्या करेंगे कि इस जो एक लाक असी हजार है इसको बराबर के इधर लेके आएंगे तो बराबर के जब दूसरी साइड लाते तो क्या हो जाएगा घटाना तो 2,50,000 में से 1,80,000 को घटा दी और यहां पे क्या बच गया था N-1 गुड़े 10,000 तो यहां पे रखे और 2,50,000 में से 1,80,000 को घटा दिया जब इसमें से इसको हम लोग घटाएंगे तो हमको मिलेगा 70,000 रुपए तो N-1 गुड़े 10,000 बराबर 70,000 इसलिए N-1 बराबर 70,000 बटे 10,000 जब हम लोग भाग देंगे तो सारा 0 कर जाएगा क्या बचेगा 7 तो N-1 बराबर 7 तो यहां पे हम लोग देखते हैं कि N-1 बराबर 7 इसलिए अब माइनस 1 या जो 1 है या इसको जब इधर लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा इसलिए N बराबर 7 प्लस 1 बराबर कितना आ गया हमारा 8 तो 8 वर्स में वार्सी का है कितना हो जाएगा उनका 2,50,000 रुपए तो इसी तरह के सवाल हमारे स्वाध्याय 3.4 में दिया हुआ है यह हम लोग ने उदाहरन देखा और ऐसी ही सवाल हमारे स्वाध्याय में दिया हुआ है कि आपको या तो वर्स निकालने होंगे या तो कुल योगफल, कुल कमाई इस तरह के ही चीज़े सवाल करनी है तो दो ही चीजे है, फॉर्मूला इसमें एक TN का फॉर्मूला है और एक SN का फॉर्मूला है इन ही दोनों चीजों का उप्योग करके आपको सवाल को हल करता है बढ़ते हैं हम लोग 3.4 के पहले सवाल पे बच्चों यहां पे आप देख रहे होंगे कि यहां पे पहला सवाल जो 3.4 में आपके टेक्श्बूक में दिया हुआ है वह दिया है सानिका ने एक जनवरी 2016 को निश्चित किया कि उस दिन 10 रुपे दूसरे दिन 11 रुपे, तीसरे दिन 12 रुपे इस प्रकार बच्चत करते रहना है 31 दिसमबर 2016 तक उसकी कुल बच्चत कितनी हुई अब मैंने आपको यह बताया कि सवाल में आपको देखना है कि क्या वर्ड आया है तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि कुल वर्ड आया है तो सवाल को देखते ही हमको समझ में आ गया कि यहाँ पर कौन सा फॉर्मला लगाएंगे टीन का लगाएंगे या एसन का लगाएंगे तो हम लोग यहाँ पर एसन का फॉर्मला लगाएंगे तो अब देखिए यहां पर सवाल में क्या दिया हुआ है कि सानिका ने पहले दिन 10 रूपए, दोसरे दिन 11 रूपए और तीसरे दिन 12 रूपए की बच्छत की तो जो हमारा अनुक्रम मिलेगा, वह मिलता है 10, 11, 12 का, यह क्रम ही मिलता है और इसका सामाने अंतर जो है, जो डिफरेंस है, कितने का डिफरेंस है? एक का, हम लोगे 11 में से 10 गटाएंगे, 12 में से 11 गटाएंगे, हर एक जगह पे हमको एक का डिफरेंस मिलता है तो जब समाने अंतर अचर है या इस्थिर है तो हम लोग कहते हैं कि यह एक समानतर सेड़ी है आप हमको कुल बचद ग्याद करनी है तो इसमें आप देखेंगे कि साल दिया है दो हजार सोला आप बच्चों दो हजार सोला यह एक लीपियर है लीपियर के बारे में आपको पता होगा कि लीपियर जो होता है उस साल में 306 दिन होते हैं एक दिन बढ़ जाता है लीपियर की पहचान नहीं है कि एक तो यह हर चार साल के बाद आता है और उस लीपियर में फरवरी जो है वह 29 का हो जाता है अगर आपको find out करना रहे कि कौन सा यह लीपियर है या कौन सा यह लीपियर नहीं है तो आप लोग यह ध्यान रखो कि जिस साल में चार का पूरा-पूरा भाग जाता है तो वह लीपियर होता है जैसे यहाँ पे देखो दिया है 2016 तो 2016 को अगर हम लोग 4 से डिवाइड करेंगे तो 425 और 424 का क्या हो जाएगा तो इसका मतलब पूरा-पूरा भाग गया तो यह लीपियर है या हम लोग 2016 के बाद 2020 आएगा तो 425 चारपचे बीस वह लीपियर है तो जिन संख्याओं में 4 से जिस वर्स में 4 का पूरा-पूरा भाग चले जाता है उसे हम लोग कहते हैं लीपियर और उस साल में एक दिन बढ़ जाता है एक दिन बढ़ जाता है 365 दिन का हमारा साल का होता है लेकिन जब लिपियर आता है तो एक दिन बढ़ जाता है वो जाता है 306-6 days तो अब हम लोग देख रहे हैं सवाल पर आते हैं इसमें बुलाएं कि पहले दिन 10 रुपया, दूसरे दिन 11 रुपया, तिसरे दिन 12 रुपया मतलब हर एक दिन 11 रुपया बढ़ रहा है, तो पूरे साल में, पूरे साल मतलब वो लिपियर है तो पूरे साल में दिन कितने होगे 306-6, तो 306-6 दिन में उसके पास कुल बज़त कितनी होगी अब हम लोग को क्या ग्याद करना पड़ेगा, इसलिए S366 S का मतलब sum of 366, 366 दिन का यूपफल हम लोग ज्याद करेंगे तो मैंने बता है कि हम लोग formula तो यहीं लगाएंगे S n का, S n बराबर n upon 2, 2 a plus n minus 1 into d यह formula आपको याद रखना है, यह formula याद रहेगा अब इसमें जो data दिया हुआ था, जैसे S n तो कितना था 366 तो हमने यहाप लिख दिया, S 366 की पी 306 दिन थे n का मान हम लोग यहाँ पर रख दिये 306 बटे 2 2 और a का मान पहला पत कितना था, यहाँ पर 10, 10 रुपे की पहले बचट करता तो 2 गुड़े 10 कर दिया, bracket में n minus 1, n का मान 366 minus 1 और d दिया हुआ है, हमारा difference कितने का रहा है, एक का रहा है, एक रुपे बढ़ रहा है तो हमने लिख दिया, यहाँ पर 366 minus 1 गुड़े 1 अब इसको हम लोग ने 2 से कट कर दिया, यहाँ पर इसको 2 से कट कर दिया तो यह क्या दिया हुआ था, यह दिया हुआ था हमारा 366 तो 366 को हम लोग ने 2 से डिवाइड कर दिया, तो यहाँ पर हमको मिलता है 183 और 2 गुड़े 10 कर दिया, तो वो आ गया हमारा 20 और 366-1 तो बचता है हमारा यहां पर 365 अब 183 अभी 20 और 365 इन दोनों को जोड़ दिया तो हो गया यहां पर 385 हम जब 183 और 385 का गुड़ा करेंगे तो हमको प्राप्त होता है तो जो सानिका की कुल कमाई थी वह थी सतर हजार चार सो पच्पन रुपे की ठीक है बोलो कौन बूरता ठीक है ठीक है हम लोग प्रश्टुकतर लेंगे आगे पहले हम लोग सवाल समझ लेते हैं फिर जिसको जहां doubt रहेगा हम लोग उसको वापस से ले लेंगे तो हम लोग बच्चों यहां पर देख रहे हैं कि यह जो सवाल दिया था एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं कि सानिका ने एक जनवरी एक जनवरी 2016 को यह निश्चित किया कि 10 रूपे उसके बाद 11 रूपे उसके बाद 12 रूपे मतलब हर एक दिन एक एक रूपया बढ़ा करके वो बच्चत करेगी तो पहले दिन 10 रूपे था इसलिए हम लोग ने एक का मान 10 लिया और दी का मान कितना बढ़ रहा है एक एक रूपया बढ़ रहा है इसलिए दी का मान एक लिया और 2016 ते उसकी कूल बच्चत कूल वर्ड आया है इसका मतलब है हमको SN का फर्मूला लगाना है तो हम लोग देखते हैं कि 2016 इस साल में 306 दिन होंगे कि वह एक लिप एर है अधिवर्स है तो हमको 306 देश का पूरा बच्चत ग्याद करना है तो हम लोग ने यहां पर फर्मूला लिख दिया SN बराबर N upon 2 bracket में 2A plus N minus 1 into D यह फर्मूला याद रखना है अब इस फर्मूला पे आपको मान को प्रतिस्थापित कर दिया हम लोग ने S 366 N के जगे 366 बटे 2 bracket में 2 गुड़े A का मान 10 है तो यहां पर 10 रख दिया हम लोगों ने N minus 1 N का मान 366 minus 1 और D का मान हमारा 1 है उसका गुड़ा कर दिया तो इसको भाग दिया यहां कट किया तो हमारा 183 आया और यह 10 गुड़े दो किया तो 20 और 366 में गटा दिया तो 365 अब इन दोनों को 20 और 365 को जोड़ देंगे कितना आ जाएगा 185 तो यह 185 और यह 183 गुड़े में था इसका गुड़ा कर दिया हम लोग का एंसर आ गया उस पर 1360 रुपे ब्याज देने का वादा किया प्रते किस्त के बाद 40 रुपे कम करते हुए कुल 12 किस्तों में उसने कर्ज का भुकतान कर दिया तो उस ब्यक्ति द्वारा भुकतान की गई पहली तथा अंतिम किस्त की रासी कितनी होगी तो बच्चों जो सवाल दिया है आप सवाल को समझेंगे कि किसी ब्यक्ति ने 8000 रुपे कर्ज लिया और उस पर ब्याज जो इंट्रेस्ट है वह 1360 रुपे इंट्रेस्ट देगा तो कुल रकम कितनी देगा वो 8000 तो उसने लिया था 1360 रुपे ब्याज तो हो गया हम दोनों को जोड देंगे तो यह हो जाता है हमारा 8000 प्लस 1360 कि इतना उसको वापस करना अब कितने समय में वापस करना है तो इसमें दिया है 12 किस्त, 12 installment को वापस करना है 12 Kिसतों में return करना है तो पूछा है पहली किस्त पहली मतलब जब पहली बर्ड़ा है मतलब a का मान और Anim किस्त मतलब tn का मान कितना होगा तो हम लोग यहां पर देखते हैं कि बेक्ती द्वारा भ्युक्तान की जाने वाज़े जो कुल रकम होगी वह होगी आठ हजार तो उसने लिया था और प्लेस तेरा सो साथ उसका इंट्रेस तो कुल हो गया नो हजार तीन सो साथ हो भ्युक्तान करेगा अब जो अंतर है हम लोग देखते हैं कि 40 रूपे क्या हो रहा है कम हो रहा है हर एक के बाद 40 रूपे कम हो रहा है तो यह बात ध्यान में रखना कि जब कम होगा तो D का मान हम लोग माइनस में लिखते हैं और जब वृद्धी हो रही होगी जब देगा कि इतने की वृद्धी हो रही है तब D कामान धनात्मक या धन में लिखते हैं तो यहां पर क्या हो रहा है यह कम हो रहा है तो हम लोग D कामान यहां माइनस 40 लिखे हुए है क्योंकि प्रते किस्त क्या हो रही 40 रुपए कम हो रही है अब कितने किस्तों उसको वापस करना है 12 किस्तों उसको भुक्तान करना है तो इसका मतलब S12 बराबर 9,3,6,0 अब हम लोग SN का formula लिख देंगे यहाँ पे तो SN का formula हमारा होता है SN बराबर N upon 2 2A plus N minus 1 into D N 12 किस दिया इसलिए S12 लिख दिया N का मान 12 यहाँ पर रख दिया 12 बटे 2 तो 2A अब A का मान पूछा है हमको A का मान मालूम नहीं है तो हम लोग 2A ऐसी लिखेंगे यहाँ पर अब N का मान कितना है 12 तो यहाँ पर 12 minus 1 N minus 1 तो 12 minus 1 और D का मान minus 40 तो गुड़े यहाँ पर हम लोग ने कर दिया minus 40 यह मान रख दिया अब इसको देखेंगे कि S 12 जो पूरी रकम है वह है 9,360 इसलिए S 12 के जगे पर हम लोग रख दिये 9,360 अब 12 बटे 2 तो इसको हम लोग ने कट किया यहाँ पर तो कितना आ गया दो चक 12 तो यहाँ पर आगया 6 ब्रेकेट में 2A वैसे ही है 12 में से कटा आदियत कितना बचा 11 और गुड़े यह माइनस 40 इसलिए 9,360 बराबर 6 ब्रेकेट में 2A माइनस 11 का गुड़ा 40 में करेंगे तो 2A माइनस 440 9,360 बराबर 6 का गुड़ा किया इसमें तो 6 दुना कितना हो गया 12A और 440 में 6 का गुड़ा करेंगे तो यह आ जाएगा 2640 अब यह जो 2640 है उसको बराबर के दूसरी तरफ लेके आएंगे तो जो माइनस है वह हो जाएगा धन तो 9,360 और प्लस 2640 बराबर 12A तो 12A बराबर 12,9,360 और 2640 दोनों को जोड़ेंगे तो आता है 12,000 तो 12A बराबर 12,000 इसलिए बराबर 12,000 बटे 12 तो 12 एक कम 12 इसको हम लोग ने कट कर दिया यहाँ पे तो यह हमारा एंसर आ गया यहाँ पे 1000 रूपए अब अंतिम किस्त बोला है तो अंतिम किस्त का मतलब होता है TN का मान ग्याद करना है तो हम लोग TN का फर्मॉला यहाँ अप लगा देंगे TN 12 तो T12 बराबर A का मन हम लोग ने निकाला यहाँ पे पहली किस 1000 तो उसकी जग़ा पर रख दिया 1000 N का मन 12 है हमको पता है तो 12 माइनस 1 और D का मन कितना है माइनस 40 तो T12 बराबर 1000 ऐसी उतार दिया यहाँ पे 12 में से गया 11 गुड़े माइनस 40 अब 11 में 40 का गुड़ा के तो यहाँ पे आ गया 440 एक 1000 में से 440 को माइनस करेंगे तो हमको मिलेगा 560 तो यह 560 यह अंतिन किस्त थी उसको देने के लिए और पहली किस्त क्या मिली थी हमको 1000 रुपए कि पहली किस्त थी 1000 रुपए तो बच्चों यह सवाल को हमने देखा कि इस सवाल में जो दिया हुआ था इसमें दिया था कि किसी ब्यक्ती ने 8000 रुपए कर्ज लिया और 1360 उसके ब्याज दिया तो हम लोग ने कर्ज और उसके ब्याज दोनों को जुड़ दिया तो वह कितना आ गया 9360 आ गया यहाँ प जो कम होता तो माइनस लिखते है और जो ब्रिद्धी रहेगा तो प्लस लिखेंगे तो हमने डी कमान यहाँ पर लिख दिया इसलिए माइनस चालीस अब उसके बाद 12 किसमें कितनी भुकतान करेगा तो इसलिए हमने यहाँ लिख दिया कि 12 किसमें टोटल 9360 रुपे भुकत नहीं था तो यहां से हम लोग ने एक आमान गयाद किया और वही एक आमान जो है वह पहली किस्त थी और अंतिम किस्त ग्याद करने के लिए हम लोग ने TN का फॉर्मला लगाया Tn बराबर A प्लस N-1 इंटो D तो इस फॉर्मला को रख करके हम लोग ने अंतिम किस्त निकाल अगले सवाल की तरफ बढ़ते बच्चो तीसरा सवाल दिया हुआ है इस सवाल में दिया है कि सचीन द्वारा रास्टी बच्चत प्रमाल पत्र में पहले वर्स 5000 रुपे दूसरे वर्स 7000 रुपे तीसरे वर्स 9000 रुपे इस प्रकार निवेश किया गया तो सचिन ने 12 वर्सों में कुल कितना निवेश किया तो अब यहाँ पे सवाल देखो कि दिया हुआ है कि उसने पहले वर्स 5000 दूसरे वर्स 7000, तीसरे वर्स 9000 ऐसे निवेश किया तो 12 वर्स में कुल कितना निवेश किया अब इसमें आपने क्या पहचाना कौन सा वर्ड पहचाना कुल तो जब मैंने बताया कि कुल वर्ड आएगा या योगफल आएगा तो कौन सा फर्मॉला लगाएंगे SN का लगाएंगे वेरी गुड तो अब हम लोग यहां पर पहले डेटा लिखेंगे कि सवाल में दिया क्या चीज है और उसके बद फर्मॉला लगा करेंगे हम लोग solve करेंगे तो इस सवाल में दिया है क्या पांच हजार साथ हजार साथ हजार नौ हजार यह अनुकरम प्राप्त होता है तो कितने का difference चल रहा है हम लोग difference निकाल लेंगे तो 7000-5000 बराबर 9000-7000 दूसरे पद में से पहले पद को घटा है तो हम लोग देख रहे हैं कि 2000 का अंतर है difference तो यह D का मान हो गया हमारा 2000 रुपए अब हर एक पद का अंतर जो है वह 2000 का है 2000 में से 7000 गटा यँ 2000 सात हजार में से 5000 जटाया है 2000 तो यहां पर का मान दिया हुआ है 5000 और N का मान दिया है 12 12 दिया हुआ है N का मान अब 12 वर्सों में किया गया निवेश का अर्थ है कि हमको S12 का मान गयाद करना है तो जब हमको S12 का मान गयाद करना है तो हम लोग यहाँ पर फॉर्मुला लिखेंगे अब जो जो चीज़े यहाँ पर दी है इस फॉर्मुला पर सिर्फ मान रख देना है जैसे S, N का मान कितना था 12 तो यहाँ पर हम लोग ने दिया S12 N का मान 12 तो यहाँ 12 बटे 2 2A, A का पहला पद हम लोग देख रहे कितना है 5000 तो 2 गोड़े 5,000, A का मान रख दिया, प्लस N का मान 12 है, मान 12 मान 12 मान 12 मान और D का मान यहाँ पर हम लोग को दिया है 22,000 रूपे तो हमने यहाँ पर 2 का मान 2,000 रख दिया अब ब्रेकेट को हम लोग स्वाल करेंगे यहाँ पर तो solve करें तो यहां पर हम लोग देख रहे है कि 12 बटे 2 दिया है तो इसको हम लोग कट कर देंगे 2 से कितना आ जाएगा 6 तो यहां पर हमने लिख दिया 6 अब 2 गुड़े 5000 करेंगे कितना हो जाएगा 10,000 तो यहां लिख दिया 10,000 अब 12 में से 11 गुड़े 2 करेंगे तो 11 दुना कितना हो जाता है 22,000 तो यहां पर 6 ब्रेकेट में 10,000 प्लस 22,000 दोनों को जब जोड़ देंगे 10,000 और 22,000 को यह मिल जाता है हमको यहां पर 32,000 रुपे और गुड़े इसका 6 तो 6 गुड़े 32,000 करेंगे तो हमको उत्तर प्राप्त होता है 1,92,000 तो सचीन द्वारा 12 वर्सों में निवेश की गई कुल रासी होती है 1,92,000 तो बच्चों यहां पर हमने तीन सवाल देखा तीसरे सवाल में दिया था कि सचीन द्वारा राष्टी बच्चत प्रापत में पहले वर्स 5,000, दूसरे वर्स 7,000, तीसरे वर्स 9,000 इस प्रकार निवेश कर रहा है तो हमारा जो अनुकरम मिलेगा अनुकरम आप लोग क्या लिखेंगे 5,000, 7,000, 9,000 यह अनुकरम हो गया अब इसका जो असामान अंतर है जितने का डिफरेंस चल रहा है तो हम लोग देखते 5,000, 7,000, 9,000 तो 2,000 का डिफरेंस दिख रहा है इसलिए हम लोग D का मान लिख लेगे 2,000 रूपे अब इसमें कुल कितना होगा तो मैंने बोला है कि जब पूल वर्ड आएगा तो SN का फर्मॉला लगाना है तो हम लोग ने SN बराबर SN का फर्मॉला लगाना है कि SN बराबर N अपॉन टू ब्रेकेट में 2A प्लस N माइनस 1 इन्टू D अब सारे जिसकी चीज़ों का दिया हुआ था तो उसका मान रख देना है SN, N का मान 12 था तो वहाँ पे S 12 रख दिया N का मान 12 था तो वहाँ 12 रख दिया 2A, A का मान पहला 55 था तो वहाँ 5,000 रख दिया और D का मान यहाँ 12,000 था तो D का मान 2,000 रख दिया और इस तरह से हमको स्वाल कर लेना है तो मैं उम्मीद करता हूँ बच्चों कि आपको जो मैंने तीन सवाल और दो उदाहरण के सवाल बताए वो समझ में आया होगा अगर किसी को कुछ डाउट है या किसी सवाल में कहीं पे कि हाँ इस सवाल में नहीं समझ में आ रहेगा तो तुम लोग पूश्चन एंसर पूछ सकते हो मुझसे को अपना डाउट रहेगा तो क्लियर कर सकते हो किसी कोई डाउट है कुछ पूछना है कहीं पे कुछ दिमाग में है तो बोल सकते हो कोई डाउट नहीं है मैंने यहां पे कुछ प्रशन होमवर्क के लिए दिया हुआ है अभ्यास करके लिए तो इसका स्क्रिंसॉट ले लो और इसको प्रैक्टिस करना या होमवर्क समझ के इसको सॉल करना है तो मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी चीज़े आज अभी हम लोग ने इस टॉपिक में देखा वर समझ में सबको आया होगा सबको आया समझ में तो जो सवाल मैंने दिया है उस सवाल को सभी को प्रैक्टिस करना है सभी को सॉल करना है और कोई डाउट नहीं अच्छी बात है उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलेंगे तो इसमें के चौथा पाच्वा और छठा जो सवाल दिया है उस सवाल को सॉल करेंगे ठीक है बच्चों फिट हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और और